दोस्तों क्या हो अगर आपको एक एंसा रिमोर्ट मिल जाए जो कि आपके एलेक्ट्रोनिक डिवाइसे के साथ साथ किसी इंसान को भी कंट्रोल कर सकता हो कुछ ऐसा ही होगा आज की इस कहानी में जब माइकल नाम के एक आदमी को ऐसा ही एक रिमोर्ट मिल जाता है और इसके बाद वो इस रिमोट से अपनी जिन्दगी में क्या क्या बदलाप कर देता है जानने के लिए बने रही है इस बीडियो के एंड तक ये कहानी शुरू होती है और हमें माइकल नाम के एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका एक काफी छोटा और सुखी परिवार है इस फैमिली में उसकी बाइफ का नाम डोरा होता है और साथ ही उसके दो बच्चे जिनका नाम सेमेंथा और केविन होता है वो यहाँ पर अपने बोस से ही बात करता रहता है अब माइकल का बोस उसे एक बहुती बड़े प्रोजेक्ट का ओफर देता है और अब इसलिए माइकल भी उस प्रोजेक्ट के लिए हां कर देता है अब इसके बाद माइकल अपने घर होता है और वो इस प्रोजेक्ट के लिए अपने घर पर कु वो यहाँ पर उस documentary film को start करने के लिए एक remote उठाता है लेकिन बहाँ पर पहले से ही बहुत सारी remote रखे थे और वो यहाँ पर गलती से एक helicopter का remote उठा लेता है वो helicopter सीधा आगर उसके सर पर लगता है और अब इस सबसे परिशान होकर Michael बाहर एक universal remote लेने के लिए चला जाता है अ लेकिन Michael को इसमें कोई भी दिल्चस भी नहीं थी और इसलिए वो आगे बढ़ जाता है Michael अपने सामने एक बैट को देखता है इसलिए वो उस पर आराम करने के लिए लेट जाता है और थोड़े समय के बाद वो दूसरी तरफ देखता है तो उसे एक और शोप दिखाई दे यहाँ पर मोटी Michael को बताता है कि यह रिमोट सब कुछ कंट्रोल कर सकता है साथ ही वो यहाँ पर Michael से कहता है कि मैं तुमें इस रिमोट को दे रहा हूँ लेकिन मैं यह रिमोट तुम से बापस नहीं लूँगा अब माइकल को उसकी बात काफी हजीब लगती है वो सोचने ल माइकल नोटिस करता है कि दोरा सच में रुख चुकी है अब वो जैसे ही बटन को दोबारा प्रेस करता है दोरा फिर से नौरमल हो जाती है इसके बाद माइकल अपने घर की बेस्मेंट में जाकर काम करने लगता है यहाँ पर माइकल का कुता वह ज्यादा भूंक रहा होता और इसलिए माइकल मजाग में वो रिमोर्ट उठा कर उसका William कम कर देता है और इससे कुट्टे की आवास Sutch में कम हो जाती है अब यहाँ पर माइकल Silent बटन दवाता है तो उसका कुट्टा Silent हो जाता है अब यह सब देखकर माइकल एकदम से हैरान रह जाता है इसके बाद वो अपने कुट्टे को जरूरी काम कराने के लिए उसे गार्टन में ले जाता है वो यहाँ पर fast forward का बिटन दवा देता है और इससे उसका कुट्टा सभी काम जल्दी जल्दी कर लेता है अब इसके अगले दिन हमें डोरा की फ्रेंड एनी को दिखाए जाता है वो डोरा के पास आई थी और यहाँ पर माइकल उस रिमोट का यूज़ करते हुए उसे म्यूट कर देता है अब इसके बाद माइकल फिर से मोटी से मिलने के लिए जाता है यहाँ पर माइकल उस से कहता है कि मैं उस दिन तुमारी बार ठीक से समझने ही पाया था तुमने तो यार सेच में मुझे एक जादोई रिमोट डे दिया है मोटी यहाँ पर माइकल से कहता है कि यह जो तुमारे हाथ में रिमोट है यह सच में एक universal remote है इससे तुम सब कुछ control कर सकते हो यहाँ तक कि तुम इससे अपनी life को भी control कर सकते हो वो यहाँ पर Michael से menu button दवाने के लिए कहता है जैसे कि Michael menu button दवाता है तो उसकी जिन्दगी की सारी यादें उसके सामने आ जाती है माइकल यहाँ पर देखता है कि उसका जन्द कैंसे हुआ वो यहाँ पर अपने बच्वन को देखता है जिसमें वो बच्चों के साथ baseball खेल रहा होता है और उसके ममी पापा भी उसके साथ काफी खुश थे यहाँ पर उसके पापा उसे एक coin की trick दिखा रहे होते हैं जिसमें वो एक सिक्के को अपने मुं में डाल कर उसे गायब कर लेते हैं अब यह trick देखकर मोटी भी काफी हरान रहे जाता है वो माइकल से पूछता है कि यह उन्होंना कैंसे किया यहाँ पर माइकल उसे बताता है कि यह खास तरह का coin होता है जो कि सिर्फ खाने के लिए ही बना होता है यहाँ पर माइकल उसे यह भी बताता है कि मैं हमेशा अपने पापा के सामने इंजान बनने का नाटक करता था लेकिन मुझे इस बारे में पता था बाद में Morty play Caroline दवाने के लिए कहता है और इसके बाद यह present time में आ जाते हैं इसके बाद Morty अपना card Michael को देता है जिससे कि अगर Michael को कुछ भी पूचना हो तो वो उससे बात कर सके अगली सीन में हमें दिखाए जाता है कि Michael अपने बोस से मिलने के लिए एक होटेल में जाता है वहाँ पर उसका बोस से कहता है कि अगर तुमने अपना प्रोजेक्ट पूरा कर लिया है तो तुम्हारा प्रमोशन एकदम पक्का है और अगर तुम ऐसा नहीं कर पाए होगे तो अपने लिए नई नोकरी ढूंड लो अब इसके बाद माइकल अपने घर आ जाता है दूसरी तरफ घर पर हमें डोरा को दिखाये जाता है जो कि माइकल के मॉम और डैट को डिनर पर इंवाइट करना चाहती है लेकिन माइकल इसके लिए मना कर देता है क्योंकि अब उसे बहुत सारा काम था लेकिन मना करने के बाद भी डोरा डिनर का प्लैन बना लेती है अब क्योंकि माइकल के पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था और इसलिए वो अपने पैरेंट्स के यहाँ पर आने उनके खाना खाने, यहाँ पर बाते करने यह सारे पल वो अपने रिमोट से स्किप कर देता है इसके बाद वो अपने काम करनी की जगा पर आ जाता है इसके बाद यहाँ पर डोरा भी पहुँच जाती है वो यहाँ पर माइकल से कहती है कि तुमने अपने पैरेंट्स से वादा किया था कि तुम अपने बर्थड़े वाले दिन अपने पिता को लंच पर इन्वाइट करोगे और उने सर्प्राइज भी दोगे लेकिन माइकल को यहाँ पर याद नहीं आ रहा था कि आखिर उसने ऐसा कप कहा और इसलिए वो मोटी को कोल करता है और जैंसे ही वो से कोल करता है तो मोटी उसके घर के दर्वाजे पर ही खड़ा होता है ये दोनों सड़क पर आ जाते हैं और यहाँ पर बाते करने लगते हैं मोर्टी यहाँ पर उसे समझाता है कि जब भी तुम फास्फोरवड का बटन दवाते हो तुमारी लाइफ भी ओटो पाइलेट के जैसे खुद से ही चलने लगती है इससे तुम अपना काम तो जल्दी कर लेते हो लेकिन तुम इस बीच उन से बाते भी करते होगे और इसलिए वो फास्फोरवड वटन का यूस करके जल्दी से अपनी कमपनी में पहुँच जाता है है अब शाम को जैपनीज क्लाइंट के साथ माइकल और उसकी बोस की मीटिंग होती है लेकिन मीटिंग से पहले वो जैपनीज साइड में जाकर बात कर रहे होते है और यहाँ पर माइ और डोरा के लिए एक मेहंगा पर्स खरीद कर लाया होता है और साथ ही वो यहाँ पर डोरा को एक खुसखबरी देता है कि कमपनी में उसका प्रमोशन होने वाला है और अब इसलिए डोरा भी काफी खुश होती है वो यहाँ पर माइकल और अपनी पहली मुलाकात का गाना सुन लेता है, डोरा फिर से वो गाना सुनकर काफी खुश हो जाती है, खैर रव अगले दिन माइकल जब अपने बोस से जाकर मिलता है, तब उसका बोस उसे यहाँ पर कहता है कि तुम्हें और भी प्रोजेक्ट करने होंगे, उसके बाद ही तुम्हारा प्रोजेक्ट को पूरा करने में तुम्हें तीन से चार महीने लग जाएंगे, यहाँ पर माइकल कहता है कि यह क्या बगबास है, मैंने अपने प्रोजेक्ट की खुश्री में काफी सारी शोपिंग कर लिये, और अपने काफी सारे महीने के लिए अपनी लाइफ को फास्ट फोवड करना चाहता हूँ, लेकिन यहाँ पर मोटी उसे ऐसा करने से मना करता है, क्योंकि अगर वो ऐसा करता है तो वो अपनी लाइफ में काफी कुछ मिस कर देगा और अब इसके लिए माइकल भी मान जाता है और वो अपने घर चला जाता है यहाँ अगर माइकल अपने काम में लग जाता है और वो काफी परिशान होता है वो यहाँ पर अपने बच्चों को भी डांट देता है और अब इस बात के लिए माइकल को काफी बुरा भी लगता है और अब यहाँ पर माइकल फैसला कर लेता है कि मैं तीन महीने आगे जाओंगा इसमें मेरा क्या भी गड़ जाएगा और इसलिए वो टाइम को फास्ट फोवर्ट कर देता है अब वो सीधा अपने आपको ओफिस की पार्टी में पाता है जहाँ पर सभी लोग उसे बधाईयां दे रहे होते हैं उसका बोस उसे पिर्मोशन के लिए बधाई देता है और यहाँ पर अपनी गल्फेंट जेनी से भी उसे मिलवाता है और यहाँ पर माइकल को रेलाइज होता है कि उसे अपने पिर्मोशन में दो साल लग गए है और उसने अपनी जिन्दगी के दो साल खो दिये है यह सब जानने के पास माईकल अपनी फैमिली के पास बापस पहुँचता है और वो काफी खुश होता है अब यहाँ पर उसकी बच्चे 2 साल बड़े हो चुके थे और यहाँ पर उसे ये भी पता चलता है कि उसका कुटा मर चुका है और यह सुनकर उसे काफी दुख होता है यहाँ पर वो अपनी वाइफ को गले लगाता है और इसी के साथ बो रिमोट टाइम को fast forward कर देता है अब ये देखकर माइकल काफी परिशान हो जाता है कि आखिर ये हुआ कैसे और इसलिए वो फिर से मोटी को call करता है लेकिन अचानक से मोटी वहाँ पर पहुँच जाता है जिससे माइकल डर जाता है यहाँ पर माइकल उसे अपनी परिशानी के बारे में बताता है मोटी उससे कहता है कि तुमने अपनी लाइफ के 2 साल fast forward कर दिये हैं तो उस दोरान तुमने जितने भी पल fast forward किये होंगे तो ये सारे पल auto fast forward मोट में चले गए होंगे और ये जो भी हो रहा है ये भी इसी मोट का एक फीचर है अब माइकल उस रिमोट को खुछ से दूर करने के लिए उससे फैंकता है लेकिन वो रिमोट बापस उसके पास आ जाता है माइकल उसे तोड़ने की भी कोशिश करता है लेकिन वो रिमोट तूटता ही नहीं और माइकल समझ जाता है कि ये रिमोट उससे अब दूड़ नहीं होगा अब अगली सुवज़ जब माइकल सुबह उठता है तो वो नहाने और अपना नाश्टा करने का सीन fast forward होने के डर से बिना नहाई ही अपने ऊफिस चला जाता है यहाँ पर उसका बोस उससे ऐसा करने की वजह पूचता है तो यहाँ पर माइकल उससे एक अजीर सी वजह बता देता है यहाँ बात उसके बोस के भी समझ आ जाती है और वो भी अपने कपड़े उतार देता है यहाँ पर माइकल का बोस उसे बताता है कि मैं और जेनी अपनी कहीं और जिन्दगी बिताने के बारे में सोच रहे हैं और इसलिए मैं अपनी जगा एरिक लेमन को बिठाना चाहता हूं और उसकी जगा मैं तुम्हें मिठाना चाहता हूं और साथ ही उसका बोस उसे ये भी कहता है कि अगर तुमने अपना काम अच्छे से किया तो तुम जल्दी इस कमपनी के CEO बन जाओगे यह वास सुनकर माइकल काफी खुश होता है लेकिन तभी उसके रिमोट में फास्फ़वड बिटन ओन हो जाता है और फिर से उसकी लाइफ आगे बढ़ जाती है यहाँ पर माइकल अपने रूम में सोया हुआ था और यहाँ पर उसे उसके बोस का वीडियो को लाता है यहाँ पर उससा पता चलता है कि एरिक लैमन में खुद खुशी कर ली है और अब उसकी कंपनी का CEO माइकल ही है और अब यह सब उने में 10 साल बीच चुके थे वो यहाँ पर अपने आपको देखता है वो काफी मोटा हो चुका था और घर जाता है तो पता है कि उसका बेटा कैविन भी उसी की तरह मोटा हो चुका है कैविन अपनी इस हालत के लिए माईकल को ही जिम्मेदार ठहराता है क्योंकि माईकल ने बच्पन से उसकी परबरिश ठीक से नहीं की इसके बाद माईकल सेमेंथासे मिलता है वो अब काफी बड़ी हो चुकी थी और काफी सुन्दर हुई इसके बाद माइकल डोरा से मिलने के लिए अपने गार्डन में जाता है वो यहाँ पर आकर देखता है कि डोरा ने अपने बच्चों के ठीक भविशे के लिए दूसरे आदमी से शादी कर ली थी यह देखकर वो रिमोट को पाउस कर देता है माइकल को काफी गुस्सा आ रहा होता है वो इस सबकर जिम्मेदार मोल्टी को ठहरा रहा होता है और यहाँ पर तुरंद मोल्टी पहुँच भी जाता है वो माइकल से कहता है कि देखो यह जिन्द की तुमने खुँच चुनी है क्योंकि तुमने अपने काम और परिवार के बीच हमेशा अपने काम को ही चुना और इसी बजह से तुमारी यह हालत हो चुकी है अग यहाँ पर माइकल जैसे ही प्ले का बिटन दवाता है तो डोरा का कुत्ता उस पर हमला कर देता है और इससे उसके सर पर शोट लग जाती है जब उसे होश आता है तो वो पाता है कि उसके शरीर की सभी चरवी गाया हो चुकी है वो एक दर्म ठीक हो चुका है और उसकी एक्स बाइफ उसके पास होती है डोरा हो से बताती है कि तुम्हें कैंसर था इसलिए तुम्हारा बजन तेजी से बढ़ रहा था इसी बीच तुम्हें काफी टाइम लग गया और आज 6 साल के बाद तुम ठीक हुए हो यहाँ पर माइकल और दुखी हो जाता है कि उसने अपने जिन्दगी के 6 साल और खो दिये बाद में माइकल अपनी कमपनी में जाता है तो वो पाता है कि उसकी बीडियो एक बड़ी सी स्क्रीन पर चल रही थी जिसके उपर आर्किटेक्ट ओफ दा येर लिखा हुआ था माइकल के सभी सपने तो पूरे हो चुके थे लेकिन अब वो इस सबसे खुश नहीं था क्योंकि माइकल ने अपनी जिन्दगी के काफी साल हो दिये थे यहाँ पर उसका बेटा केबिन उसकी बिजनिस में हेल्प करता है वो अपने बेटे के ओफिस में जाता है और उससे बात करता है यहाँ पर बातों के दोरान माइकल कहता है कि मुझे अपने डैट से मिलना है लेकिन यहाँ पर उसका बेटा केविन उससे बताता है कि ग्रेंटपा को गुजरे हुए काफी सालो चुके हैं यह बाद सुनने के बाद माइकल बहुत ज्यादा रोता है इसके बाद वो अपने डैट से मिले के लिए उनकी कबर पर जाता है वो यहाँ पर अपने फादर को बहुत मिस करता है और काफी रो रहा था वो यहाँ पर रिमोट को फास्फोवर्ट करके उस समय में जाने ही कोशिश करता है जब उसके फादर की डैथ हुई थी लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता तब ही वहाँ पर मोटी आ जाता है वो उससे कहता है कि तुम उस समय में नहीं जा सकते जिस समय में तुम थे ही नहीं क्योंकि तुम अपने फादर की मोट की समय वहाँ पर नहीं थे ये बास सुनकर मोटी उस समय में चला जाता है जहाँ पर वो अपने फादर से लाश्ट टाइम मिला था और वो वहाँ पर चला भी जाता है यहीं पर केविन अपने फादर को एक design दिखा रहा होता है और यहाँ पर Michael उसके design पर बिलकुल भी ध्यान नहीं देता और आजका Michael अपने पुराने Michael को देखकर काफी गुस्सा होता है और तभी वहाँ पर उसके डैड भी पहुँच जाते हैं वो उससे बाहर भूमने के लिए कहते हैं लेकिन माइकल अपने फादर पर काफी गुस्ता करता है और उन्हें यहां से चले जाने के लिए कहता है अब माइकल के डैड उसे हलवीदा कहते हैं और यहां से चले जाते हैं और जो अपके समय में माइकल था उन्हें देखकर गुडबाई कहता है अब माइकल अपने रियाल टाइम में आ जाता है अब वो काफी दुखी होता है यहाँ पर मोटी कहता है कि मुझे भी उन्हें यहाँ से ले जाने में काफी दुख हुआ तब माइकल उससे कहता है कि तुमने ऐसा क्यों कहा अब मोटी उससे कहता है कि मैं एक एंजल हूँ मैं वो एंजल हूँ जो कि लोगों को मार कर उनकी आत्मा ले जाता है यह बाद सुनकर माइकल काफ ही डर जाता है और वो यहाँ पर रिमोट का बटन दबा कर और कुछ सालों को fast forward कर देता है और अब वो यहाँ पर अपने बेटे की शादी में होता है वो यहाँ अपने बेटे की शादी में speech भी देता है और अपनी ex-wife Dora के साथ dance भी करता है इसी बीच उसे यहाँ पर heart attack आ जाता है और वो नीचे गर जाता है इसके बाद जब माइकल को होश आता है तो वो hospital के बेट पर होता है जो की service support की वजह से जी रहा था और तब ही यहाँ पर Kevin और Samantha पहुँचते हैं माइकल केविन से कहता है कि तुम honeymoon पर क्यों नहीं गए वो कहता है कि एक urgent meeting थी इसलिए मैंने honeymoon को cancel कर दिया यहाँ पर माइकल उससे समझाता है कि तुम अपने परिवार को time दो लेकिन उससे फिर से एक urgent meeting होती है इसलिए उससे यहाँ से जाना पड़ता है अब माइकल उससे समझाने के लिए उसके पीछे पीछे जाने लगता है लेकिन तभी मोटी भी यहाँ पर पहुँच जाता है वो उससे बैट पर बापस लेटने के लिए कहता है लेकिन माइकल उसकी बात नहीं मानता वो बाहर केविन के पीछे भागने लगता है बाहर काफी तेज बरसात हो रही होती है लेकिन फिर भी वो भागता रहता है और वो भागता भागता नीचे गिर जाता है अब यहाँ पर केविन और आसपास के बहुत सारे लोग भी आ जाते है यहाँ पर माइकल केविन को समझाता है कि हमेशे अपने परिवार को समय दो क्योंकि केविन भी माइकल की तरह ही गलती कर रहा था इसके बाद वो डोरा से बात करता है वो से कहता है कि मैं हमेशे तुम्हें प्यार करता रहूंगा इसके बाद मोटी भी यहाँ पर पहुँच जाता है वो से कहता है कि चलने का समय हो गया है और वो उसकी सोल को लेकर यहाँ से चला जाता है अब माईकल मट चुका था और यहाँ पर सभी लोग रोने लगते हैं और तभी यहाँ पर हम एक सफेद फ्लैश को देखते हैं माईकल यहाँ पर तेजी से गवडा कर उठता है जैसे कि उसने कोई बुरा सपना देखा हो वो अपने आपको आईने में देखता है तो वो पाता है कि वो एकदम जवान है वो उसी समय में है जिसमें वो पहले था और उसके पास में वही श्टाफ का लड़का खड़ा होता है अब माईकल काफी खुश है वो उस लड़के से दोस्ती भी कर लेता है वो बाहर आता है और अपनी पुरानी गाड़ी को देखकर काफी खुश होता है अब माईकल को परिवार का मतलब समझ आ गया था वो सबसे पहले जाकर अपने मॉम और डेट से मिलता है और उन्हें अपने गर डिनर पर इंवाइट करता है बात में अपने घर पहुँचता है और जोर जोर से बरतन बजाता है जिससे कि सभी फैमिली मेंबर्स जाक जाते है यहाँ पर वो अपनी बाइफ डोरा से कहता है कि चलो जल्दी करो हमें अपने ट्रीप की तैयारी करनी है और यहाँ पर वो अपने बच्चों से ही वादा करता है कि अगले हफते अब मिलकर वो ट्री हाउस बनाएंगे बाद में वो अपने रूम में जाता है और अपने मॉम डेट को फोन करने लगता है लेकिन तभी वो एकदम से घवरा जाता है क्योंकि उसके सामने वही रिमोट रखा था और साथ में मॉटी का एक नोट भी होता है उसमें दिखा होता है कि एक अच्छे इंसान को एक ब्रेक की जरूरत भी होती है इसके बाद मॉटी समझ जाता है कि वो कोई सपना नहीं था वो सब कुछ रियल था बाद में माईकल सही फैसला लेता है और वो से रिमोट को डस्ट बिन में डाल देता है और अब अच्छे से अपनी फैमिली के साथ मिलकर रहने लगता है और अब इसी के साथ ही मूवी भी हाँ पर एंड हो जाती है दोस्तों वीडियो के ऐसी लगी कॉमेट करके जरूर बताएं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं हमारी नेक्ट वीडियो में